हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए। हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर, हर गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश चलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, सारी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में न सही तो तेरे सीने में ही सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। हमने तथ्यों की जांच करने की पूरी कोशिश की है, लेकिन हम इंसान हैं और मानव की प्रकृति गलती करना है। अगर आपको लगता है कि हम गलत हैं तो कृपया पहले तथ्यों की पुष्टि करें। यदि आप हमारे वीडियो में कोई गलती पाते हैं तो कृपया हमें सूचित करें, हम इसे सुधारने का प्रयास करेंगे। अंग्रेजी से हिंदी में जो अनुवाद किया गया है वो शब्दशः नहीं है, उसको कहीं कहीं सही किया गया है ताकि आप उसको आसानी से समझ सकें। कृपया समाचारों के लिए सोशल मीडिया का उपयोग ना करें। सोशल मीडिया के किसी भी खबर पर विश्वास करने से पहले किसी विश्वसनीय सोर्स से, किसी विश्वसनीय स्रोत से इसकी पुष्टि अवश्य कर लें, अन्यथा भारत में लोकतंत्र नहीं भीड़ तंत्र है। इसका आप अवश्य ध्यान रखें, क्योंकि लोग यहाँ पर सोशल मीडिया की खबरों पर विश्वास करने लगे। मेरा आपसे अनुरोध है कि ट्विटर, फेसबुक और बाकी किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे व्हाट्सएप वगैरह की किसी भी खबर पर विश्वास करने के पहले उसकी किसी विश्वसनीय स्रोत से पुष्टि अवश्य कर लें। यदि आप मेरे साथ सहमत हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरे मित्रों ये बात याद रखें कि राजनीति में सत्य बहुत जटिल होता है। राजनीति में कुछ भी गलत सही नहीं होता।
जैसा कि मित्रों हमने वादा किया था कि हम आपके लिए अगला वीडियो लाएंगे Manusmriti के ऊपर, तो अब हम लाए हैं अपना Manusmriti के ऊपर अपना अगला वीडियो। इस वीडियो में हम Manusmriti को देखेंगे, Dharmasastra और इसके ऊपर होने वाली ऐतिहासिक बहस और British उपनिवेशिक कानून के तहत आखिर Manusmriti है क्या, धर्मशास्त्रों में इसकी क्या हैसियत है, इसके ऊपर क्या ऐतिहासिक बहस है और British औपनिवेशिक कानून से इसका क्या है। तो मित्रों, मनु संहिता समझने के पहले हमें कुछ मुख्य बातें समझनी चाहिए ताकि हम मनु संहिता के इतिहास को पूरी तरह समझ सकें और मनु क्या है पहले ये समझें। तो मनु को समझने के लिए पहले हमें भारतीय सनातन सभ्यता में या भारतीय सभ्यता में समय की कौन कौन सी इकाइयां इस्तेमाल होती हैं इनको समझना पड़ेगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, इसको समझना बहुत आवश्यक है। भारतीय सभ्यता में ब्रह्मा के एक दिन को एक कल्प, ब्रह्मा के एक दिन को एक कल्प, 1000 महायुग या 14 मनवंतरों पर में बांटा गया है। दो कल्प ब्रह्मा के एक दिन और रात को बनाते हैं। एक मनवंतर में 71 महायुग होते हैं। प्रत्येक मनवंतर के शासक मनु होते हैं। एक महायुग में 4 युग होते हैं जिनका नाम हमें पता है, पहला युग होगा सतयुग, दूसरा त्रेता युग, तीसरा द्वापर और चौथा कलयुग। ब्रह्मा की आयु 100 वर्ष होती है, उसके बाद ब्रह्मा मर जाते हैं और दूसरा देवता ब्रह्मा का स्थान। आप वर्तमान ब्रह्मा के 51वें वर्ष में हैं और इस समय 51वें वर्ष का पहला दिन चल रहा है, जिसमें सातवें मनु, जिनको हम वैवस्वत मनु मानते हैं, के शासनकाल में सृजित हुए हैं या पैदा हुए हैं। मनु कौन है, या फिर सही क्वेश्चन ये होगा, सही प्रश्न ये होगा, मनु क्या है? मनु मित्रों एक पद है, किसी आदमी का नाम नहीं। अब ये कैसे है, इसको हम विस्तार से समझेंगे। वर्तमान में जो मनु इस सृष्टि के मनु पद पर सुशोभित है, उनका नाम है वैवस्वत मनु। ये सातवें मनु है। और मानव शब्द का अर्थ होता है वह व्यक्ति जिसका मन जड़ और प्राण से अधिक सक्रिय है। चूंकि मनुष्य में मन की शक्ति है, विचार करने की शक्ति है, इसीलिए इसे मनुष्य कहते हैं। और ये सभी मनु की संतानें हैं, इसीलिए मनुष्य को मानव भी कहा जाता है। तो आइए अब हम आगे विवेचना करते हैं कि मनु क्या है। हिंदू धर्म में जो सबसे पहले मनु है उनका नाम है स्वयंभू मनु। स्वयंभू मनु के परिवार में ही आगे चल के क्रमशः 14 मनु हुए हैं, जिसमें से 7 मनु अभी हो चुके हैं और बाकी 7 अभी होने हैं। महाभारत में सिर्फ 8 मनुओं का उल्लेख मिलता है। श्वेतराह कल्प में 14 मनुओं का उल्लेख आता है। जैन ग्रंथों में 14 कुलकरों का वर्णन आता है। यहाँ यह स्पष्ट कर देना आवश्यक होगा कि मनु की स्थिति अभी भी धर्म ग्रंथों में पूरी तरह स्पष्ट नहीं है। 14 मनुओं के नाम क्रम से इस प्रकार है। पहले मनु का नाम है स्वयंभू मनु, दूसरे स्वरोचित मनु, औतमी मनु, तामस मनु, रैवत मनु, चाक्षुष मनु, वैवस्वत मनु, सावर्णी मनु, दक्ष सावर्णी मनु, ब्रह्म सावर्णी मनु, धर्म सावर्णी मनु, रुद्र सावर्णी मनु, देव सावर्णी मनु, इंद्र सावर्णी मनु। तो इस प्रकार हम ये जानते हैं कि मनु किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, बल्कि एक पद का नाम है जिसको विभिन्न आध्यात्मिक व्यक्ति सुशोभित करते हैं। तो अब हम ये समझ सकते हैं कि आखिर Manusmriti क्या है और इसका श्रेय इन 14 मनुओं में से किसको जाता है। Manusmriti और अनसुलझी धार्मिक बहस। शतपथ ब्राह्मण नामक ग्रंथ में मनु को श्रद्धादेव नाम से संबोधित किया गया है। श्रीमद् भागवतम में इन्हीं वैवस्वत मनु को
श्रद्धा से मानवीय सृष्टि का प्रारंभ करने वाला माना गया। महाराज मनु ने इस सप्तद्वीपवती पृथ्वी पर काफी समय तक राज किया, ऐसा माना जाता है। उनके राज्य में प्रजा बहुत सुखी थी। इन्हीं महाराज वैवस्वत मनु को Manusmriti नामक ग्रंथ की रचना का उत्तरदायी माना जाता है। लेकिन यह जान लेना आवश्यक है कि यह ग्रंथ अपने मूल रूप में उपलब्ध नहीं है, उसके अर्थ का अनर्थ होता रहा है। कुछ लोगों का यह कहना है कि महाराज मनु ने जिस वर्ण का उल्लेख किया है उसका अर्थ रंग होता था, ना कि जाति। वर्तमान में उसका अर्थ जाति से लिया जाता है। वहीं कुछ अन्य धर्मशास्त्रियों का मानना है कि पहले मनु जो स्वयंभू मनु है वो Manusmriti के प्रस्तुत करता है। अब इस तर्क में समस्या ये है कि पहले मनु का कल्प अलग है, यानी उनका ब्रह्मांड अलग है, और कई धार्मिक शिक्षक इस बात से सहमत नहीं है। विष्णु पुराण में द्राविड़ राजा वैवस्वत मनु को बाढ़ के पहले सप्तद्वीपवती पृथ्वी का राजा बताया जाता है। ये वही मनु है जिनको विष्णु के मत्स्य अवतार द्वारा बाढ़ की चेतावनी दी गई। ये मिथक गिलगमेश और बाइबिल जैसे ईसाई और सुमेरियन पुस्तकों में मिथकों के रूप में भी उपलब्ध है। Manusmriti हिंदू धर्म की Dharmasastra की शास्त्रीय परंपरा का महत्वपूर्ण और प्रारंभिक कार्य माना जाता है। Manusmriti के बहुत सारे संस्करण उपलब्ध हैं। इसका मूल संस्करण जैसा कि हम बता चुके हैं उपलब्ध नहीं है। कालांतर में इसमें बहुत सारे दूसरे प्रेक्षक भी उपलब्ध हैं जिसमें कि लोगों ने अपनी धारणा या अपनी राय भी इसी धर्म ग्रंथ में मिला दी है। हिंदू धर्म में Manusmriti को Dharmasastra के अंतर्गत माना जाता है। यहाँ ये बता देना जरूरी होगा कि हिंदू धर्म में कई सारे Dharmasastra हैं, उनकी संख्या 18 से 100 के बीच है और इनमें से कई धर्मशास्त्र आपस में विरोधाभासी रवैया रखते हैं। कई विद्वानों ने इन धर्मशास्त्रों को संजोने की कोशिश की है, परंतु इन धर्मशास्त्रों का अधिकांश हिस्सा समय के साथ लुप्त हो चुका है। बहुत ही छोटा हिस्सा उपलब्ध है और विभिन्न इतिहासकारों ने इसको संजोने की कोशिश की। आधुनिक युग में हमें लगभग 20 Dharmasastra ही ज्ञात है। आधुनिक युग में इनके मूल पाठ की जगह हमें छोटे छोटे टुकड़े ही ज्ञात होते हैं। इनमें से सिर्फ 4 का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है, बाकी अन्य का अभी तक अनुवाद नहीं हुआ है। हालांकि ये सभी Dharmasastra अपने लेखकों का नाम लेते हैं, परंतु वास्तविकता ये है कि इनके वास्तविक लेखकों का अनुमान लगाना बहुत ही कठिन है। फिर भी इनमें से सबसे महत्वपूर्ण जो है वो अपास्तंभ, गौतम, बोधयान, वशिष्ठ के सूत्र माने जाते हैं। साक्ष्यों की कमी के कारण इन दस्तावेजों की तिथि तथा भौगोलिक स्थिति जहां ये लिखे गए के बारे में पता लगाना लगभग असंभव है और इस विषय में काफी भ्रम है। वर्तमान में धर्मशास्त्रों का जो रूप हमें मिलता है वो बहुत ही संक्षिप्त है। संक्षिप्त वाक्य रचनाओं के कारण इनको बिल्कुल सही से समझ पाना बहुत मुश्किल है। यह पाठक की पसंद के अनुसार उसकी व्याख्या के लिए खुले हैं, जो पाठक जैसे चाहे इनकी व्याख्या कर सकते। धर्मशास्त्रों को श्लोक की शैली में लिखा गया है तथा इन्हें धर्म सूत्रों से उत्पन्न माना जाता है। यहाँ यह बता देना जरूरी होगा कि शब्द धर्मशास्त्र वेदों में मौजूद नहीं है। यह शब्द शास्त्र सबसे पहले यक्ष निर्मुक्त नामक ग्रंथ में आया है। कात्यायन, जिन्होंने पाणिनि के कार्य पर टिप्पणी की है, धर्मशास्त्र का सबसे पहले उल्लेख किया। मौजूदा धर्मशास्त्रों में जो चार हमें पता है उनके नाम नीचे सूचीबद्ध है। पहला Manusmriti, दूसरा याज्ञवल्क्य स्मृति, तीसरा नारद स्मृति, चौथा विष्णु स्मृति। साक्ष्यों से हमें यह पता चलता है कि शासन और अभ्यास के मामले में याज्ञवल्क्य स्मृति और राज्य घोष नामक दूसरे विद्वानों की स्मृतियों का बहुत ज्यादा प्रयोग किया जाता था। Manusmriti का प्रयोग बहुत ही कम किया जाता था। Manusmriti के मुकाबले बाकी सभी स्मृतियां अधिक संक्षिप्त, व्यवस्थित, परिष्कृत और उदार है। Manusmriti के समय उसके प्रणेता को लेकर विद्वानों में विवाद है। हालांकि विद्वानों ने इस पर पर्याप्त विचार किया है, फिर भी कई लोग कहते हैं कि Manusmriti से पहले कोई मानव धर्म सूत्र था जिसका आश्रय लेके किसी ने Manusmriti बनाई थी, जो बाद में बिगड़कर वर्तमान रूप में प्रचलित हो गई। Manusmriti के अनेक विचार या वाक्य महाभारत आदि किसी भी प्राचीन धर्म ग्रंथ में नहीं मिलते। इस आधार पर यह अनुमान लगाना एकदम सही प्रतीत होता है कि Manusmriti नाम से कोई धर्मशास्त्रीय विषय परक वाक्य समाज में चलते रहते होंगे, जिनका निर्देश महाभारत आदि में दिया गया है। इन्हीं वचनों का आश्रय लेके बाद में कुछ लोगों ने मनु संहिता बनाने का प्रयत्न किया। सर विलियम जोन्स द्वारा सन 1794 में Manusmriti का सबसे सर्वप्रथम अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था। इसकी प्रसिद्धि भारत के बाहर औपनिवेशिक युग के पहले ही पहुंच चुकी थी। म्यांमार और थाईलैंड के मध्ययुगीन बौद्ध कानून में भी Manusmriti का इस्तेमाल किया गया। Manusmriti से कंबोडिया और इंडोनेशिया के पिछले हिंदू साम्राज्य भी प्रभावित हुए। लेकिन यहाँ यह कह देना एकदम सही होगा कि Manusmriti का शाब्दिक रूप से इस्तेमाल इन जगहों पर नहीं किया गया, क्योंकि Manusmriti की मूल टीका उपलब्ध नहीं है।
यहाँ यह कह देना एकदम सही होगा कि बहुत से विद्वान इससे सहमत नहीं है कि इस कानून का प्रयोग मध्ययुगीन या प्राचीन भारत में होता था। डॉक्टर डेविड ये कहते हैं कि सर्वश्रेष्ठ समकालीन इतिहासकारों की यह राय है कि Manusmriti को संभवतः पूरी तरह हिंदुस्तान में कभी लागू नहीं किया। इसके कुछ हिस्से ही उपलब्ध थे, कहीं कोई लागू किए जाते थे, कहीं कोई लागू किए जाते थे। यह उस समाज और वहां की परिस्थिति पर निर्भर करता है। डोनाल्ड डेविस लिखते हैं कि किसी भी एक राज्य या शासक द्वारा किसी भी Dharmasastra का कोई सक्रिय प्रचार या क्रियान्वयन का सबूत उपलब्ध नहीं। धर्मशास्त्रों को कानूनी संहिता मानना और इसके लेखकों को कानूनविद मानना एक गंभीर ऐतिहासिक गलती है। शिलालेखों और पुरातात्विक प्रमाणों के आधार पर दूसरे आधुनिक इतिहासकार भी अब इन विचारों से सहमत हैं। तो मित्रों, अब आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि जिस Manusmriti को लेके इतने विवाद हैं, जिस Manusmriti के बारे में कुछ ढंग से पता ही नहीं कि इसको किसने लिखा, कब लिखा, कैसे लिखा, और जिससे अच्छी स्मृतियां या अच्छे कानून के ग्रंथ उपलब्ध हैं, या यूं कहा जाए कि ये Manusmriti किसी कानूनी संहिता को बताती ही नहीं है, ये सिर्फ एक टीका है या टिप्पणी है, इसको हम इंग्लिश में कमेंट्री बोलते हैं। फिर आखिर उस Manusmriti को भारत में स्थान कैसे मिला? इसके लिए आपको British औपनिवेशिक कानून को समझना होगा कि आखिर जो British भारत आए उन्होंने किस प्रकार एक मरे हुई कानून की संहिता या यूं कहा जाए एक मरी हुई टीका को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया और उसको बिगाड़ने का प्रयास किया, क्योंकि उनकी समझ में कमेंट्री या टीका का मतलब एक कानून से था। तो आइए अब हम इसे देखते हैं कि Manusmriti का British उपनिवेशिक कानून से क्या संबंध है, जिसकी वजह से Manusmriti इतनी ज्यादा बदनाम हो गई। British उपनिवेशिक शासन से पहले दक्षिण एशिया में मुसलमानों के लिए शरिया या इस्लामी कानून लागू था, जिसको फताहे आलमगिरी में संहिताबद्ध किया गया। लेकिन गैर मुसलमान जैसे हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी, इनके लिए कोई कानून संहिताबद्ध या कोडिफाइड नहीं था। इस्लामिक शासन के 600 वर्षों के दौरान ऐसा कभी करने का प्रयत्न नहीं किया और पूर्व में भी ऐसा नहीं किया गया था। अब जो British औपनिवेशिक अधिकारी भारत आए, उनके सामने गैर मुस्लिमों को किस प्रकार शासन किया जाए उनपे, ये एक समस्या थी। तो उन्होंने Manusmriti में इसका हल ढूंढने का प्रयत्न किया। British उपनिवेशिक अधिकारियों ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि ईस्ट India कंपनी और बाद में British क्राउन अपने British शेयरधारकों के मुनाफा बढ़ाने में दिलचस्पी रखते थे। वो यहाँ व्यापार करने आए थे। वो ये चाहते थे कि न्यूनतम सैनिक हस्तक्षेप द्वारा एक ऐसी प्रभावी राजनीतिक व्यवस्था बनाई जाए जिसके जरिए वो शासन कर सके। इसके लिए उन्होंने कम से कम प्रतिरोध का रास्ता अपनाया। British प्रशासन विभिन्न रियासतों में अपने मध्यस्थों या चाटुकारों पर निर्भर थी। इनमें से ज्यादातर Muslim थे, कुछ हिंदू थे। British शासन ने प्रतिरोध कम करने के लिए इनके द्वारा सुझाए गए रास्तों का पालन करने की कोशिश की। क्योंकि मुसलमानों के लिए कानून कोडिफाइड या संहिताबद्ध था, जिसको शरिया बोलते थे, तो उन्होंने हिंदुओं के लिए Manusmriti की पांडुलिपियों को ढूंढा और उन्हें पुनर्जीवित करने का प्रयास किया। इसका फायदा उन्हें औपनिवेशिक राज्य में धार्मिक और राजनीतिक संघर्षों को बनाए रखने में मिला। इसके जरिए उन्होंने लोगों के बीच में फूट डालकर और शासन करने का कार्य किया। भारत के मुसलमानों के लिए अंग्रेजों ने शरिया को कानूनी कोड के रूप में स्वीकार किया। शरिया के ये नियम अल दरिया और फताहे आलमगिरी पर आधारित थे, जिन्हें औरंगजेब ने लिखवाया था। हिंदू, गैर Muslim और आदिवासी लोगों के लिए इस प्रकार की कोई कानूनी जानकारी उपलब्ध ही नहीं थी। तो British औपनिवेशिक अधिकारियों द्वारा लगभग मृत और बेकार Manusmriti को पुनर्जीवित करने का प्रयत्न किया और उसमें उसी प्रकार हिंदू कानून तत्वों को ढूंढने का प्रयास किया गया जैसे कि उनके अपने अंग्रेजी कानून में होते थे। और Manusmriti वो पहला Dharmasastra बना जिसका अनुवाद सन 1794 में अंग्रेजी में किया गया। इस प्रकार भारत में Manusmriti एक विशेष दर्जा हासिल कर सकने में सक्षम हो गई। British औपनिवेशिक अधिकारियों ने अपनी समझ के अनुसार Dharmasastra को British कानून और धर्म के समान लागू करने का प्रयत्न किया ताकि वो इस कॉलोनी पर शासन कर सके। आधुनिक विद्वानों के अनुसार यह British औपनिवेशिक अधिकारियों की गलती थी। उन्होंने Manusmriti को कानून के कोड के रूप में समझ लिया। वो ये समझने में नाकाम रहे कि ये नैतिकता और कानून पे टिप्पणी भर है, ना कि कोई कानूनी प्रणाली। 19वीं सदी के शुरुआती औपनिवेशिक अधिकारी यह समझने में नाकाम रहे कि Manusmriti के समान कई सारे धर्म ग्रंथ हैं जिनमें से कई कई विषयों पर परस्पर विरोधी विचार रखते हैं और इनमें से कईयों का भारत के इतिहास के दौरान शताब्दियों से प्रयोग ही नहीं हुआ है। तो अब आप ये जान गए होंगे मित्रों कि Manusmriti कितना विवादित है, इसके स्रोत का हमें पता नहीं, ये कैसे इस्तेमाल में आया इसका हमें पता नहीं, और ये कभी इस्तेमाल में पूरी तरह आया ही नहीं। जब तक भारत में British उपनिवेशिक कानून या शासन नहीं आया तब तक Manusmriti के बारे में बहुत ही कम लोग जानते थे। तो अब हमें अपने आप से सवाल पूछना चाहिए, क्या हम वही गलतियां कर रहे हैं जो हमारे पूर्वजों ने की? क्या हम अंग्रेजों की बताई हुई राह पर चल रहे हैं? हम जाति के आधार पर एक दूसरे का अपमान क्यों करते हैं, जबकि हमारे धर्म ग्रंथों में इसका कोई प्रमुख या पुख्ता आधार ही नहीं है? क्या अब आप मनुवाद को परिभाषित कर सकते हैं? क्या भारत में कभी मनुवादी अस्तित्व में थे? वास्तविकता यह है, ये उन लोगों की रचना थी जो हम पर शासन करना चाहते थे, वो हमें जातियों में विभाजित करना चाहते थे। आजकल राजनीतिज्ञों ने हमें बांटने के लिए फिर से Manusmriti को जीवित किया है। यह एक सैद्धांतिक पाठ था जिसका कोई मूल ज्ञात नहीं है, जिसका कोई उपयोग ज्ञात नहीं है, फिर भी हम मनुवाद की बात करते हैं। क्या कोई पद किसी धारणा या वाद को स्थापित कर सकता है? नहीं। कोई पद तो निर्जीव होता है, धारणा निर्जीव होती है। ये उसी प्रकार है कि जिस प्रकार हम किसी की हत्या के लिए हत्यारे को दोषी न ठहराते, उस तलवार को दोषी ठहराते हैं जिससे हत्या की गई। मैं पहले भी बता चुका हूं कि Manusmriti एक ओपन या खुला हुआ धर्म ग्रंथ है। इसकी व्याख्या व्याख्याकार की मानसिकता पर निर्भर करती है और यह कभी भी भारत में पूरी तरह लागू ही नहीं हुआ, या सही शब्दों में कहा जाए तो इसके लागू होने का हमारे पास कोई प्रमाण ही उपलब्ध नहीं है। यह British शासनकाल में या उपनिवेशिक शासनकाल के दौरान लागू किया गया। तो मेरे मित्रों, एक बार फिर से धन्यवाद। अब हम अगले भाग में संसार के विभिन्न हिस्सों में जो दलित रहते हैं या दूसरे देशों या दूसरे हिस्सों में जो दलित रहते हैं उनके विषय में चर्चा करेंगे। क्या जाति व्यवस्था संसार के दूसरे देशों में भी है? यदि है तो कैसे है? और वहां पर लोग एक दूसरे की गर्दनें जाति व्यवस्था के नाम पे आज के समय में क्यों नहीं काट रहे हैं? क्या उनके साथ भी पुराने समयों में उतना ही अन्याय हुआ जितना यहाँ हुआ? इसको हम अगले भाग में देखेंगे।